आप सबी का स्वागत है हमारी चैनल इंजिनियर्स कोच में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कोई आपजेक्ट की लेंथ अगर फीट और इंचेज में दी हुई है तो उसको एड़ और मलिप्लाई कैसे करते हैं आउ समझते हैं जैसे कोई वाल यहां पे है अब इस वा दस फिट छेंज को मतलब इसको इन दोनों को एड़ कैसे करें इन दोनों वैलू उसको या फिर मल्टिप्लाई कैसे करें पहले देखते हैं कि एड़ कैसे करेंगे बहुत से लोग सोचते होंगे कि इसको लिख दें 10.6 प्लस 10.6 जो की गलत है यह तरीका नहीं है इसको आइ इंचे में हैं तो अब हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा या तो इस उसक्स इंच को फीट में कनवर्ट कर लें या फिर दूसरा ओप्शन यह है कि इस दम पर को इनंच में कनवर्ट करके शीक हैं लेकिन हम यहाँ पर आपको समझाते हैं simple तरीके से कि इस 6 को हम convert कर लेंगे fit में and add कर देंगे इस 10 में कैसे यहाँ पर 1 fit is equal to होता है 12 inches तो यानि अब हमें इस 6 को fit में convert करने के लिए क्या करना होगा 6 को 12 से अगर हम divide कर देते हैं तो हमारा अब यह जो 6 inch है वो convert हो गया fit में अब इस 10 fit में हम इस 6 inches को जो हमने fit में convert किया था उसको add कर देते हैं यह हो जाएगा 10.5 अब मतलब यह जो total यह जो value है 10 fits 6 inch अब वो convert हो चुकी है पूरे fit में यानि 10.5 feet पढ़ेंगे अब इसको अब इसमें इंच नहीं है बस पूरी fit है यह प्लस सेम ऐसे इस value के साथ भी करेंगे 10.5 अब यहां पर हम आइड कर देंगे इसको add करने के बाद हमारा value आएगा 21 feet अब बात कर लेते हैं multiplication की मान लेते हैं यह कोई room है इसकी dimension है 10 feet 6 inches एंड यह ले लेते हैं इसकी length 20 feet 6 inches अब हमें find करना है अगर इसका area area तो area का formula आप सभी को पता होगा length into width कर देते हैं अब यहां पर length जैसे given है 20 feet 6 inches तो अब इस 6 inches को भी हमें convert करना होगा fit में और 20 में add कर देना होगा तो हमने यहां पहले से convert कर रखा है 6 को feet में 6 inches को feet में हमने convert कर रखा है तो कितना है 0.5 अब इस 20 में add कर देते हैं 0.5 आ जाएगा 20.5 20.5 feet अब इसे पढ़ेंगे गया 20.5 feet पढ़ेंगे अब इसमें इंच नहीं है यह जो 5 है वो इंच नहीं है वो feet feet है वो 20.5 नाउ इसे width को भी हम convert कर लेंगे कि इसमें टोटल feet में हमने इस 10 feet 6 inches को पहले ही अल्रेडी convert कर रखा है 10.5 feet अब इसको multiply करने के बाद हमारा जो value आएगा वो आएगा 215.25 square feet अगर हम क्या करते कि इस 10 इस लेंथ को 10.6 लिख देते और 20.6 लिख कैसे कर multiply कर देते तो लगबग कुछ square feet का उसमें फर्क आ जाता और इसमें एक चीज़ याद रखने वाली बात है कि इस value को जैसे 10 feet 6 inches है तो इसको 10.6 हम नहीं लिख सकते हैं और अगर कोई value ऐसे अगर लिखी हुई है 10.6 means इसका ये मतलब है 10.6 feet अगर लिखी हुई है तो इसने ये पूरी feet में है और ये जो points ये 6 है ये inches में नहीं है ये पूरी value 10.6 ये पूरा feet में है तो ये था छोटा सा lecture आपके लिए अगर ये आपने अगर इससे को सीखा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना कोई question होगा तो comment box में drop कर दो वीडियो को सब्सक्राइब कर लो और भी ऐसे informative वीडियो के लिए हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू